मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम एक नए chapter के साथ आए हैं और इसका नाम है chapter थर्ड सेकंड है forest and wildlife resources. Forest and wildlife resources, जंगल और उसमें पाए जाने वाले जो जंगली हमारे जानवर हैं उससे संबंधित रिसोर्सेज। इजी chapter है, बिल्कुल आराम से पढ़ना, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। देखिए बेटा, पॉइंट्स में पढ़ना इस chapter को और बड़े तरीके से पढ़ना। हम सभी जो है, we share this planet with millions of other living beings. हम सभी, वी ह्यूमन बीइंग, शेयर रहते हैं दिस प्लेनेट, इस प्लेनेट पर, प्लेनेट मीन्स इस अर्थ पर, with millions of other living beings, लाखों अन्य जीवों के साथ हम इस अर्थ पर रहते हैं, है ना। अब किस किस के साथ रहते हैं? From micro organism, from micro organism, from micro organism and bacteria, ये सबसे छोटे जीव होते हैं, लाइकेन, है ना। माइक्रो ऑर्गेनिज्म सूक्ष्म जीवों से, बैक्टीरिया से, लाइकेन टू बेनियन ट्री जो सबसे बड़ा होता है, यानी बरगद का पेड़, ये हमारे बीच रहते हैं, हमारे साथ रहते हैं। एलिफेंट्स टू ब्लू व्हेल्स, है ना, ये भी हमारे साथ इस लैंड को, इस प्लेनेट को शेयर करते हैं। कहने का मतलब क्या है, हम जो है वी, वी शेयर करते हैं किसको, दिस प्लेनेट को, यानी अर्थ को। किसके साथ? With millions of other living beings, लाखों अन्य जीवों के साथ। अब वो अन्य जीव कौन से हैं? आप स्टार्ट करें हम कहाँ से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बैक्टीरिया तक, लाइकेन से बेनियन ट्री तक और एलिफेंट से ब्लू व्हेल तक, ये सभी हमारे इसी प्लेनेट पर रहते हैं। This entire habitat that we live in has immense biodiversity, है ना। ये तो जो एंटायर हैबिटाट है, अर्थ, एंटायर हैबिटाट किसके लिए आया है यहाँ पर? अर्थ के लिए, है ना। जो एंटायर हैबिटाट है, ये पूरा जो रहने की जगह है, हैबिटाट मीन्स रहने की जगह, दैट वी लिव इन, जहां पर हम रहते हैं, हैज इमेंस बायोडाइवर्सिटी, इसमें बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी है, यानी जैव विविधता पाई जाती है। जहां पर हम रहते हैं वहां पर इमेंस बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है। कोई खास बात नहीं, पढ़ चुके हैं हम पहले कई बार। We human beings along with all living organism form a complex web of ecological system in which we are only a part and very much dependent on this system for own our own existence. बहुत अच्छी बात है, आप लोग सभी जानते हैं इस बात को, लेकिन एक बार फिर से रिटर्न में देख लें। देखो, वी ह्यूमन, हम जो मनुष्य जाति के लोग हैं, along with all living organism, ये सभी लिविंग और सभी सजीवों के साथ हम मनुष्य, देखिए यहां पर we plus all living beings, ये क्या है? कॉम्प्लेक्स वेब फॉर्म करते हैं, है ना, एक कॉम्प्लेक्स वेब, एक जटिल जाल का निर्माण करते हैं, एक जटिल जाल का निर्माण करते हैं, कॉम्प्लेक्स वेब को फॉर्म करते हैं। और वो कॉम्प्लेक्स वेब किसका होता है? इकोलॉजिकल सिस्टम का, यानी पर्यावरण का, है ना। इन विच, जिसमें we are only a part, है ना। देखो ह्यूमन बीइंग, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ये सारे के सारे, ये सारे के सारे इस इकोलॉजिकल सिस्टम का सिस्टम में हैं, और हम जो हैं we are only a part, हम इसका एक पार्ट हैं। जैसे कि ये, ये, ये सब इस इकोलॉजिकल सिस्टम का एक, ये देखो सब जितने भी डॉट्स लगे हुए हैं, ये सब इकोलॉजिकल सिस्टम है पूरा का पूरा, ये पूरा इकोलॉजिकल सिस्टम है। अब यहाँ पर है ये ह्यूमन बीइंग, ये वी यानी कि ह्यूमन बीइंग। तो हम इस पूरे इकोलॉजिकल सिस्टम का क्या हो गए, एक पार्ट हो गए, एक हिस्सा हो गए, है ना। तो वी ह्यूमंस, हम मनुष्य लोग, along with all living organism, सारे सजीवों के साथ क्या करते हैं, फॉर्म करते हैं, यानी बनाते हैं। क्या बनाते हैं? एक कॉम्प्लेक्स वेब, एक जटिल जाल का निर्माण करते हैं। और वो जटिल जाल किसका होता है? इकोलॉजिकल सिस्टम का, यानी हमारे पर्यावरण का निर्माण करते हैं। और ऐसा कौन सा पर्यावरण? इन विच, जिसमें, जिस, जिस पर्यावरण के we are only a part, केवल हम एक हिस्सा मात्र हैं, पूरा पर्यावरण नहीं है, पूरा इकोलॉजिकल सिस्टम नहीं है। हम एक, जैसे एक, ये एक स्कूल बिल्डिंग है, ठीक है ना, ये एक स्कूल बिल्डिंग है, ठीक है, इसमें एक एच एम, ये एम डी, ठीक है ना, फिर ये लैब टेक्नीशियन, ओके, ये आपका आ गया लाइब्रेरी इंचार्ज, फिर आगे आपकी आती है फैकल्टी, है ना, फैकल्टी से मतलब टीचर्स, फिर आपका पियोन। अब हम इसमें ये कहें कि ये एच एम कौन है, तो ये पूरा एक क्या हो गया, एक सिस्टम हो गया, है ना। स्कूल क्या हो गया, एक सिस्टम हो गया, लेकिन एच एम क्या है, इस पूरे एक सिस्टम का एक पार्ट है, ठीक है ना, एक पार्ट है मात्र, पूरा एक सिस्टम नहीं है एच एम, एक पार्ट है पूरे सिस्टम का। जैसे ये एक इंडिया, एक हम एक रफ मैप बना देते हैं, रफ कर देते हैं, इंडिया है ये, ठीक है, इसमें पीएम होता है, सीएम होता है स्टेट लेवल पर, स्टेट लेवल के बाद फिर आता है आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल, उस पर आपका डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, इसके बाद आपका रूरल लेवल पर ग्राम पंचायत आती है। तो ये पूरा क्या हो गया, एक कंट्री का सिस्टम हो गया। लेकिन अगर कोई कहे कि सर ये पीएम कौन है, तो ये पूरा इस सिस्टम का पीएम क्या है, एक पार्ट है, पूरा अपने आप में एक सिस्टम नहीं है, पार्ट है। जैसे आप क्रिकेट टीम में भी ले लें, ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, तो ग्यारह खिलाड़ी एक सिस्टम को डेवलप करते हैं, लेकिन अगर उसमें से एक खिलाड़ी को लिया जाए तो वो पूरे सिस्टम का वो एक खिलाड़ी पार्ट होता है। ठीक उसी तरह से हम भी इस पूरे इकोलॉजिकल सिस्टम का एक पार्ट है। क्लियर हो गया होगा।
ठीक है ना। और पार्ट है एंड वेरी मच डिपेंडेंट, यहां भी ध्यान देना, और हम सभी जो है वेरी मच डिपेंडेंट, बहुत ज्यादा निर्भर हैं, बहुत ज्यादा निर्भर हैं ऑन दिस सिस्टम, इस पूरे इकोलॉजिकल सिस्टम पर निर्भर हैं। बहुत क्लियर चीज है, क्यों निर्भर हैं? फॉर our own existence, अपने खुद के अस्तित्व के लिए। देखो जैसे ह्यूमन बीइंग, इसको क्या चाहिए सर्वाइवल के लिए? क्रॉप यानी कि फसल चाहिए, अनाज चाहिए कुल मिलाकर के। अनाज कहां से मिलेगा? लैंड से। लैंड को क्या चाहिए? सीड, ठीक है ना। सीड को क्या चाहिए? सॉइल। सॉइल को क्या चाहिए? वाटर, है ना। वाटर को क्या चाहिए? मिनरल्स वगैरह। तो ये इंटरडिपेंडेंसी हो गई कि नहीं हो गई सबकी एक दूसरे के ऊपर? अगर एक भी इसमें से माइनस होता है तो ये पूरा का पूरा सिस्टम गड़बड़ा जाएगा। I think it is clear. Okay, देखिए अब आप आगे। फॉर एग्जाम्पल, अब देखो यहां पर एग्जाम्पल भी दिया है, the plant, the plants and animals, जितने भी प्लांट्स हैं और जितने भी एनिमल्स हैं हमारे, एंड माइक्रो ऑर्गेनिज्म, और जितने भी हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं यानी कि छोटे छोटे जो जीव हैं, ये क्या करते हैं? मैंने आपको कल पीडीएफ दे दी है पूरे नोट्स की, 16 पेजेस की पीडीएफ है। उन नोट्स को आप क्लियरली पढ़ना, एक एक चीज क्लियर करके, और बहुत ही इजी लैंग्वेज में मैंने उसको क्लैरिफाई किया है। बुक को उठाने की आपको बिल्कुल भी आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, ये सारे के सारे पॉइंट्स में मैंने डिवाइड कर दिया है, ठीक है ना। ये सारी चीजें उसमें लिखी हैं। इसको भी रीजन मैंने एक ग्राफ बना के, अ, एक्सप्लेन किया है। जैसे देखो, the plants, animals and micro organism, ये क्या करते हैं? पौधे, एनिमल्स जानवर और माइक्रो, और जो छोटे छोटे जीव हैं जो मिट्टी के अंदर रहते हैं, है ना, ये क्या करते हैं? हमारे सॉइल के अंदर भी हमारे कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं, ये क्या करते हैं? रिक्रिएट करते हैं, यानी कि प्योरीफाई करते हैं। रिक्रिएट मीन्स प्योरीफाई करते हैं। किसको? The quality of air, air की क्वालिटी को प्योरीफाई करते हैं, वी ब्रीथ, जिसे हम सांस के रूप में लेते हैं। The water, quality of water, पानी की क्वालिटी को प्योरीफाई करते हैं, एंड जिसे हम पीते हैं, एंड द सॉइल, और मिट्टी की क्वालिटी यानी सॉइल की क्वालिटी को प्योरीफाई करते हैं। दैट प्रोड्यूसेस आवर फूड, जो हमारे फूड को प्रोड्यूस करती है, जो हमारी भोजन को का उत्पादन करती है। विदाउट विच, जिसके बिना वी कैनॉट सर्वाइव, जिसके बिना हम सर्वाइव नहीं कर सकते। देखो मैंने आपको जो बताया है वो कैसे बताया है आपको, देखिए एयर, वाटर और सॉइल। एयर को कौन प्योरीफाई करता है? प्लांट। वाटर को एनिमल्स और सॉइल को माइक्रो ऑर्गेनिज्म। ठीक है ना? प्लांट, एयर प्लांट के थ्रू, वाटर एनिमल्स के थ्रू और सॉइल माइक्रो ऑर्गेनिज्म के थ्रू। देखो ये एक फील्ड है, इसमें आपने सुना होगा केंचुआ, एक नाम होता है केंचुआ, और इसमें ये सॉइल है, ये इसमें सॉइल है। इस सॉइल के अंदर छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं। ये क्या करते हैं, इस पूरी सॉइल की फर्टिलिटी को डेवलप करते हैं, यानी कि इसको एक तरह से ये कह सकते हैं हम कि आ, इसकी जो फर्टिलिटी पावर है उसको डेवलप करते हैं। तो इस तरह से रिक्रिएट किसको कर रहे हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म? सॉइल को। तो आपको पूरा चार्ट बना के समझाएगा, इसको देखना। तो ये तीनों चीज़ें आपको यहाँ पर क्लियर होती हैं कि द प्लांट्स, पौधे, ये क्या करते हैं, एयर, क्वालिटी ऑफ एयर को प्योरीफाई करते हैं जिसको हम सांस के रूप में लेते हैं, और वाटर और वी ड्रिंक, सॉइल जिस पे हम अपनी फसल को पैदा करते हैं। तो ये तीनों चीज़ें कौन-कौन सी, प्लांट, आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म और आपका क्या नाम है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, प्लांट, एनिमल्स और प्लांट्स, ये तीनों चीज़ें इन तीनों चीज़ों को प्योरीफाई, रिक्रिएट करती हैं। ओके, और इसके बिना हम सर्वाइव नहीं कर सकते। देखो, हम प्लांट के बिना सर्वाइव नहीं कर सकते, एयर के बिना सर्वाइव नहीं कर सकते और सॉइल के बिना सर्वाइव नहीं कर सकते। एयर अगर बंद हो जाती है तो हम वैसे भी हमारी डेथ हो जाएगी, है ना, क्योंकि air first and foremost part, element होता है जो सबसे ज़रूरी होता है। पानी के बिना हम थोड़े दिन जीवित रह सकते हैं, सर्वाइव कर सकते हैं, फूड के बिना हम सर्वाइव कर सकते हैं कुछ दिन, लेकिन अगर एयर हमारी कुछ समय, कुछ सेकंड के लिए भी अगर, अ, ऑब्स्ट्रक्ट होती है तो हम सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। ओके, यहाँ तक clear. Forests play a key role in the ecological system as these are also the primary producers on which all other living beings depend. बिल्कुल इजी है। ये Forest क्या होते हैं, ये क्या करते हैं, प्ले, ये निभाते हैं। क्या निभाते हैं, एक की रोल, एक प्रमुख भूमिका निभाते हैं। की रोल मीन्स प्रमुख भूमिका निभाते हैं, एक रोल प्ले करते हैं, है ना, किसमें, इन द इकोलॉजिकल सिस्टम, हमारे पर्यावरणीय सिस्टम में, हमारा जो इकोलॉजिकल सिस्टम है, जो पेड़ पौधे हैं आसपास, जो भी हमारा पर्यावरण है, उसमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।
क्यों? क्योंकि एज मीन्स क्योंकि these are the primary producer ये क्या है? प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं। Forests क्या हैं? प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं। सबसे पहले सामान यहीं से आता है। ऑन विच जिन प्रोड्यूस जिन प्रोडक्ट्स पर all other living beings depend सारे के सारी अन्य अन्य जो लिविंग बींग्स हैं, वो डिपेंड करती हैं। भाई Forest ये है, यहाँ से हमें फ़ूड प्रोडक्ट्स भी मिलते हैं, है ना? और आपको देखो इंडस्ट्री के लिए वुड भी मिलती है मेडिसिन भी मिलती है। तो ये क्या है? प्राइमरी क्या कहा है यहाँ पर? प्राइमरी प्रोड्यूसर हैं ये। यहाँ से ही प्रोडक्शन शुरू होता है, फिर उसको एक लार्ज स्केल दिया जाता है आगे। क्लियर हो गया यहाँ पर? शायद आगे देखते हैं। देखो, अब आता है flora and fauna in India. Flora and fauna in India means Bharat में जंतु एवं वनस्पति एवं जंतु। भारत में वनस्पति एवं जंतु की क्या स्थिति है? देखिए, अगर हम, अगर आप चारों तरफ़ देखते हैं अपनी flora and fauna in India, अगर हम चारों तरफ़ देखते हैं तो you will be able to find that there are some animals and plants which are unique in your area. अगर हम चारों तरफ़ देखें तो हमको लगेगा कि हमारे चारों तरफ़ कुछ पौधे ऐसे हैं जो यूनिक हैं, अलग से ही हैं, है ना, अद्वितीय हैं। यूनिक मीन्स अद्वितीय हैं। इनफैक्ट वास्तव में कोई मतलब कोई मतलब पढ़ना ही नहीं है, इसको छोड़ दो, कोई लेना देना नहीं है इसको, है ना। इनफैक्ट अब आपको जो पढ़ना है वो आपको मैं बता देता हूं। इनफैक्ट वास्तव में India is one of the world's richest countries in terms of its wild vast biological diversity. India को क्या माना गया है? रिचेस्ट कंट्री माना गया है वर्ल्ड का। इंडिया को वर्ल्ड का रिचेस्ट, सबसे समृद्ध देश माना गया है। किस मामले में? इन टर्म्स मामले में। किस मामले में? बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, है ना, वास्ट बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, विशाल जैव विविधता के मामले में, है ना, विशाल जैव विविधता, यानी कि भारत में बहुत बड़ी बड़ी संख्या में, बहुत बड़ी संख्या में जैव विविधता, यानी कि अनेकों प्रकार के जीव पाए जाते हैं। इसीलिए यहाँ पर यह कहा गया है, कोई ज़्यादा कठिन बात भी नहीं है, आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। देखिए, in fact India is one of the world's richest country. India जो है one of the world's richest country, Bharat के, विश्व के कुछ समृद्ध देशों में से एक है। किस मामले में? In terms of vast biological diversity, विशाल जैव विविधता के मामले में भारत विश्व के कुछ समृद्ध देशों में से एक है। यानी कुछ देश ऐसे हैं जहां पर जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा पाई जाती है, जहां पर ज-, जानवर या पशु या कैटल बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। This is possibly twice और thrice the number yet to be discovered. अभी और भी खोज होना बाकी है, हटा दो इसको। You have already studied to in detail about the extent and variety of forest and wildlife resources in India, है ना। You have already studied, ये कह रहा है आपको लास्ट लेसन के लिए। You have already studied, आप पहले ही पढ़ चुके हैं, इन डिटेल विस्तार से, किस बारे में? अबाउट एक्सटेंट विस्तार के बारे में, एंड वैरायटी और विविधता के बारे में, वैरायटी के बारे में, ऑफ Forest जंगलों की, एंड वाइल्ड लाइफ और वाइल्ड लाइफ की, wildlife resources in India. Bharat में जो वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज हैं और Forest हैं, उन, उन, उनमें कितनी वैरायटी है और वो कितना उनका एक्सटेंट है, यानी कितना विस्तार है आपको, है ना। जैसे आपको बताया था Forest, माउंटेन Forest, है ना। अब यहां से आप देखना, जहां से स्टार्ट होता है आपका important point. You may have realised, आपने महसूस किया होगा, the importance of these resources, in resources का की इंपॉर्टेंस को महसूस किया होगा इन our daily life, हमारे दैनिक जीवन में। These diverse flora and fauna, ये जो अलग-अलग फ्लोरा एंड फोना जो होते हैं, are so well integrated in our daily life, हमारी डेली लाइफ में इतने ज़्यादा घुल मिल जाते हैं। These diverse flora and fauna are so well integrated, इतने ज़्यादा घुल मिल जाते हैं इन our daily life, हमारे दैनिक जीवन में, that we take these, ध्यान से सुनना, you may have realised, आपने महसूस किया होगा, the importance, महत्व को, of these resources, in resources के, कौन से रिसोर्सेज के? Forest resources और wildlife resources. Forest में जितने भी रिसोर्स, Forest resources के बारे में का जो महत्व है उसको भी हमने रियलाइज़ किया है, और वाइल्ड लाइफ रिसोर्स है उसको भी हमने रियलाइज़ किया है। और ये हमारी लाइफ में इतने ज़्यादा मर्ज हो गए हैं, इतने ज़्यादा घुल मिल गए हैं कि अब हम इन्हें क्या समझने लगे हैं कि चलो ये तो ग्रांटेड हैं। ग्रांटेड मतलब ये तो हमको एक तरह से अनुदान में मिले हैं, किसी ने हमको दे दिया है तो हम इसको किसी भी तरह से एक्सपेंड कर सकते हैं, किसी भी तरह से इसको खर्च कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, because ये हमें एक तरह से दान में मिले हैं। जैसे आपने देखा होगा, आदमी कभी खुद कमाता है तो खुद की कमाई को बड़ी मुश्किल से खर्च करता है, धीरे-धीरे खर्च करता है, लेकिन वही चीज़ अगर कहीं से कुछ पैसा मिल जाए तो उसको तुरंत वो उड़ा देता है। यही चीज़ यहाँ पर आपकी एप्लीकेट होती है। देखिए, These diverse flora and fauna, ये जो डाइवर्स फ्लोरा एंड फोना है, are so well integrated in our daily life. हमारी डेली लाइफ में इतनी, इतनी ज़्यादा इंटीग्रेट हो गई हैं, इतनी ज़्यादा मर्ज हो गई हैं, यानी हम इतना ज़्यादा इनको यूज़ करने लग गए हैं that we take these for granted, कि अब हम इनको क्या समझने लग गए हैं कि अब ये हमें अनुदान में मिलने लगी, यानी अब हमको ये फ्री में मिलने लग गई हैं। बट लेकिन यहाँ ध्यान देना, लेटली बाद में they are under great stress, है ना, due to insensitivity in our environment. लेकिन बाद में इनको बहुत ज़्यादा खतरा होगा। They are under great stress, लेकिन अगर हम इसी तरह से इनका यूज़ करते रहे तो they will be under great stress. ये क्या है, इनको बहुत ज़्यादा खतरा हो जाएगा। और क्यों हो जाएगा इसको मैं आपको और एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि मेरा टाइम अब अप हो रहा है। Due to insensitivity to our environment, क्योंकि हम अपने एनवायरनमेंट के लिए सेंसिटिव नहीं हैं कि हमें उसको किस तरह से प्रिजर्व करके रखना है। जब हम किसी चीज़ को प्रिजर्व नहीं कर पाते हैं तो वो ख़त्म होती चली जाती है। ओके बॉयज़, ये chapter यहीं तक है, इसको आप पढ़ना। नेक्स्ट आपका ऑफलाइन क्लास में स्टार्ट करेंगे। Good day.